नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा Betaal की। ये सीरीज़ है नेटफ्लिक्स की, क्रिएटर है पैट्रिक ग्राहम, डायरेक्टर है पैट्रिक ग्राहम और निखिल महाजन। तो दोस्तों, सबसे पहले जो इसकी स्टोरी लाइन है इस पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं और फिर क्या अच्छा बुरा है उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ हम देखते हैं कि एक गांव है जहाँ की बहुत पुराना एक टनल है और कुछ बैरक बने हुए हैं अंग्रेज़ों के ज़माने के। और फिर होता यह है कि सरकार यह तय करती है कि वहाँ से एक सड़क निकाली जाएगी जो कि उस टनल से होकर के जाएगी, लेकिन गांव वाले उस टनल को खोलने का पूरा विरोध करते हैं। उनका मानना है कि ये जो टनल है ये शापित है और इसके खोलने से बहुत सारी जो शक्तियां हैं, कहिए कि बुरी शक्तियां हैं, वो प्रभावी हो जाएंगी और गांव का और इस देश का बहुत ही नुकसान होने वाला है। लेकिन फिर जो कंपनी है वो तय करती है कि जोर ज़बरदस्ती से उस गांव को भी खाली करवाया जाएगा और टनल को भी खोला जाएगा। उसके लिए फिर फोर्स बुलाई जाती है, गांव खाली कर दिया जाता है और टनल के अंदर लोग घुसते हैं और फिर उनका सामना होता है कुछ जिंदा लाशों से। वो जो अंग्रेज़ों के ज़माने में यहाँ सैनिक थे और किसी कारण से मर गए थे, लेकिन अब वो जोम्बियन बन के घूम रहे हैं और सारे लोगों के लिए अब वो खतरा बन चुके हैं। फिर होता क्या है कि वो टनल बनता है नहीं बनता है, सड़क बनती है नहीं बनती है, ये तो दोस्तों आप इस सीरीज़ में ही देखेंगे। लेकिन अगर बात करें कुछ अच्छी चीज़ों की तो देखिए यहाँ जो सबसे बढ़िया चीज़ है, जो सबसे अच्छी चीज़ है वो ये कि यहाँ एडिटिंग बहुत शानदार है। बहुत ही टू द पॉइंट चीज़ें आपके सामने आती रहती हैं, बेकार की कोई झोलझाल नहीं, कोई खींचतान नहीं। और इसके अलावा देखिए स्टोरी भी ठीक है, जिस तरह से स्टोरी लाइन रखी गई और वो देख करके आपको इंटरेस्टिंग लगता है। इसका जो प्रेजेंटेशन है, शुरुआत के दो एपिसोड तो बहुत ही ज़्यादा कसे हुए हैं, आखिरी के दो एपिसोड में चीज़ें थोड़ी प्रेडिक्टेबल भी हो जाती हैं और थोड़ा सा मोशन स्लो भी होता है, लेकिन आप इंगेज्ड रहते हैं। अगर आप ये सीरीज़ देखने लगते हैं तो फिर देखते देखते ही चले जाते हैं। हालांकि जो इसका एंड रखा गया है वो उतना अच्छा नहीं है, कहिए कि मतलब मसाला फिल्मों जैसा ही आपको लगता है। लेकिन जो विक्रम सिरोही का कैरेक्टर रखा गया है, यहाँ विक्रम सिरोही बने हुए हैं विनीत कुमार सिंह, और विक्रम सिरोही का कैरेक्टर काफ़ी दमदार है, काफ़ी रिलेटेबल है। विक्रम के साथ पास्ट में एक घटना हो जाती है और वो घटना के याद से कहिए उसके प्रभाव से वो निकल नहीं पा रहा है। उसके सामने द्वंद्व है कि वो ऑर्डर्स को फॉलो करे या जो सही चीज़ है उसको फॉलो करे, और इसको बहुत अच्छे ढंग से विनीत कुमार सिंह ने निभाया भी है। बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है, सिनेमेटोग्राफी अच्छी है और जो दूसरे टेक्निकल एस्पेक्ट हैं वो भी ठीक है। अब बात करते हैं जो चीज़ें बेमतलब की थी, जैसे कि देखिए कि यहाँ आहाना कुमरा का जो कैरेक्टर है वो अफसर बनी हुई है और वो है अफसर अहलूवालिया।
तो आहना के जो चेहरे पे बेवजह एक स्कार दिखा दिया गया है, जले का निशान है, मतलब इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। यह शुरुआत में बहुत सारे विभत्स चीज़ें आपको दिखती हैं, कहीं खोपड़ी पड़ी हुई है, कहीं मक्खियाँ भिनभिना रही हैं, एक बकरा कटा हुआ है। तो इससे एक माहौल बनाने की कोशिश हालांकि की गई थी, लेकिन इससे ऐसा कुछ हुआ नहीं। और जो देखिए जो पहला एपिसोड है उसमें शुरू में हम देख रहे हैं कि ये जो आदिवासी समुदाय के लोग हैं वो एक अलग तरह की ही भाषा बोल रहे हैं और बाद में फिर वो कुछ ऐसी भाषा बोलने लगते हैं जो कि संथाली या फिर छत्तीसगढ़ी के आसपास कुछ चीज़ें हैं। तो ये जो बिल्कुल शुरू में एक अजीब भाषा थी उसकी भी कोई ज़रूरत नहीं थी। हालांकि जो आप इस सीरीज़ को देखेंगे तो शुरू में आपको एक बच्ची भी दिखेगी, एक महिला दिखेगी। उस समय तो ये ज़रूर लगता है कि भाई ये बच्ची महिला यहाँ क्या कर रही है, कौन सा जो ठेकेदार है या मान लीजिए कंस्ट्रक्शन कंपनी का अधिकारी है वो अपने परिवार को लेकर के साइट पे जाता है। लेकिन फिर बाद में लगता है कि हाँ ये बच्ची एक महत्वपूर्ण कैरेक्टर थी और कहानी में उसकी आगे ज़रूरत पड़ने वाली थी। तो दोस्तों ये तो थी कुछ ऐसी चीज़ें जिसको इग्नोर किया जा सकता था। और अब बात करेंगे कुछ ऐसी चीज़ों की जो कि बिल्कुल ही बेकार थी। और उसमें जो सबसे ऊपर मुझे चीज़ लगी वो ये कि यहाँ एक केंद्रीय बल को दिखाया गया है और केंद्रीय बल जो है वो किसी कंपनी के कहने पर या केंद्रीय बल की कोई एक अधिकारी है वो किसी कंपनी से साठ-गांठ कर करके अपना एक अभियान प्लान करती है। ये बिल्कुल नामुमकिन सी बात है। केंद्रीय बल सीधे सरकार के आदेश से ही काम करते हैं, कंपनियों से उनका कोई लेना देना नहीं होता है। और जिस तरह से हमने देखा कि केंद्रीय बल के लोग जा रहे हैं और वो गांव को खाली करवा रहे हैं, ज़बरदस्ती कर रहे हैं, तो ऐसा भी कुछ नहीं होता है। दूसरा ये कि ये जो गांव वाले हैं ये आदिवासी हैं या फिर नक्सली हैं, ये भी शुरू में बड़ा कन्फ्यूजन रहता है कि शुरू में तो वो आदिवासी है, निहत्थे हैं, पत्थर वत्थर से हल लड़ाई कर रहे हैं और बाद में बंदूक लेकर के आ जाते हैं, तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन इस बात को लेकर भी हो जाता है हमारे मन में। दोस्तों इसके अलावा एक दो चीज़ें हैं जो बिल्कुल ही इलॉजिकल लगती हैं, जैसे कि कोई भी आदमी जोम्बियन के संपर्क में आता है तो उसके बाल सफ़ेद हो जाते हैं अचानक से, या फिर जो एक जॉम्बी कैरेक्टर है, एक कैरेक्टर है जो सिपाही है बाद में जॉम्बी बन जाता है, लेकिन वो इतना दयालु है, इतना मददगार है कि वो पूरी कहानी इन लोगों को बता रहा है। और फिर एक सीन तो हम देखते ही हैं जिसमें हल्दी नमक और क्या क्या यूज़ हो रहा है। तो कुछ चीज़ें हैं दोस्तों जो बहुत ही आपको बेकार भी लगती हैं। हालांकि अगर आप देखें अभिनय के तौर पे तो विनीत कुमार सिंह ने अच्छा अभिनय किया है, वो अच्छे अभिनेता हैं। और जो उनका एक रोल है द्वंद्व वाला कि एक अफसर जो कभी सोच विचार में पड़ जाता है कि उसे करना क्या है और इसके कारण कभी वो चिंतित भी हो जाता है, तो वो रोल उनका उन बहुत अच्छा इन्होंने निभाया है। या फिर जो आदिवासी एक लेडी है पूनिया, उनकी भूमिका में है मंजरी पुपाला, तो वो भी बहुत ज़्यादा आपको इम्प्रेस करती हैं। उसके अलावा जो दोस्तों जो और भी कैरेक्टर है जैसे अहलूवालिया है कुबरा सैत, या त्यागी बनी है सुचित्रा पिल्लई, हक है सिद्धार्थ मेनन, या अकबर बने हैं जतिन गोस्वामी, तो ये सारे कैरेक्टर्स भी अपनी जगह पे ठीक है। तो दोस्तों कुल चार एपिसोड है यहाँ करीब 45-45 मिनट के, तो एक हिंदी फिल्म देखने के बराबर टाइम आपका लगने वाला है। और कुछ चीज़ें हैं जो अच्छी हैं, कुछ चीज़ें अच्छी नहीं हैं। हालांकि डायलॉग्स में गाली गलौज का भी इस्तेमाल यहाँ कई जगहों पर किया गया है। तो आप अगर चाहें तो इस सीरीज़ को एक बार देख सकते हैं और मेरी रेटिंग रहेगी इस सीरीज़ के लिए पाँच में से तीन। तो दोस्तों Betaal के बारे में आज इतनी ही चर्चा। आगे किसी और ऐप, किसी और सीरीज़, किसी और हॉट टॉपिक को लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक देखिए मेरे वीडियोस, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यदि अभी अभी किया है तो बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल भी प्रेस करिएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।